असलाम अलेकुम स्टुरेंट्स हम पाढ़े हैं ओपरेटिंग सिस्टम चैप्टर 6 डेटलॉग आज हम इसमें पढ़ेंगे डेटलॉग को अवाइट किस तरह किया जाता है डेटलॉग वाइटनेज अलाओ फार मोर केंकरेंसी देन प्रिवेंशन इंशो तैट सिस्टम विल इसमें देखा जाता है कि सिस्टम जो है वो अन्सेफ स्टेट में ना जाए अटिसीन इसमें डाइमिकली वैदर करन्ट रिसोर्स एलोकेशन रिक्वेस्ट इट विल पोटेंचली लेट तो अगर हम प्रोसेस को रिसोर्स दे देते हैं तो क्या वो डेटलॉग हो सकता है या नहीं हो सकता यह हमें फैसला करना होता है इस डेटलॉग अवाइटनेस टेक्निक ऑपरेटिंग सिस्टम नेट अडिशनल इंफॉर्मेशन रिसोर्स क्रेंटली अविलेबल ता रिसोर्स क्रेंटली अलोकेटेट तो इच प्रोसेस ता फीचर रिक्वेस्ट एन रिलीस आफ इच प्रोसेस एटी सी यानि अगर हमने डेटलॉग को वाइट करना है तो हमें इन चीजों को भी जेन में रखना होता है ऑपरेटिंग सिस्टम ओनली एक्टेप दो सिक्वेस्ट ऑफ प्रोसेस तो अलोकेट सोजी तैड विल नाट लैट तो डेटलॉग अप्रोचिस फार उपढ़र अलोकेटि सौसिस तो दा प्रोसेस असिस्टम टू ऑफ और ऐसे एक्जिकुशं सीक्वेंट एस से एक्जिकुशन सीकाइट हैं इंच अल्च विजंग एदोट फिस्वेंग ऊप्र।क्ट यैप 17 ओट अब अब तेड श्िग में आरम एंग्नैटिक टेप से ए यानि इसमें कोई ऐसी रिसोर्स आगी जो के अवेलेबल नहीं थी और वो हमने उसको देनी पार गी तो इस स्टेट में हम अन्वेलेबल आ जाती हैं क्योंकि इसमें हमें रिलीज करना पड़ जाता है अब सबसे जो में चीज है इसमें रिसोर्स आलोकेशन गराफ ऐलकरित्म इसके जरिये से भी हम अवाइड कर सकते हैं deadlock को अब इसमें हम resource allocation में करते के हैं कि हम इसमें एक introducing a new edge हम एक new edge बना लेते हैं जिसको हम claim edge कहते हैं the claim edge is used to integrate that process may request a resource in future के future में यह जो source है वो use हो सकती है और इसको हम dash line से यह आप देखें dash line से हम इसको represent करते हैं तो it is represented by when the process request that so the dash line is converted to an assignment edge यानि solid line यह कि यह बन जाती है जब in future यह resource चाहिए होती है इस process को it indicates that the source has been allocated to the process after the process released is so the assignment edge is again converted to claim edge यानि दुबारा वो target line बन जाती है all claim edges of a process are represented in the graph यानि सारे जो claim edges and future use हो सकते हैं इसको हम कर देते हैं इस तरह cycle can be detected by using a cycle detection algorithm resource allocation algorithm cannot be applied to a system having multiple intensity of each resource type यह वहाँ पर use नहीं हो सकता तो यह था आज का हमारा topic जिसमें हमने देखा के डर्ला को कैसे avoid किया जा सकता है safe state देखी unsafe state safety or resource allocation graph algorithm भी देखा उमीद है आपको यह समझ जाया होका इसी के साथ खुदा हाफिस